Hello friends, this is Param. Welcome to learn with me. I hope you all are doing well. So friends, आज के टाइम की अगर हम बात करें तो हर एक पर्सन अपनी लाइफ में बहुत बिजी है, चाहे वो अपने वर्क में बिजी हो या तो फिर फैमिली मैटर्स में बिजी हो या तो फिर स्टडी में बिजी हो। किसी भी पर्सन से, रिलेटिव से आप पूछोगे तो आपको एक ही वर्ड सुनने को मिलेगा, आई एम बिजी या तो फिर आई वॉज बिजी। सपोज आपने अपने किसी फ्रेंड को फंक्शन पे इनवाइट किया था, वो पहुंच नहीं पाया। नेक्स्ट टाइम आप उससे मिलते हो तो आप पूछते हो कि आप क्यों नहीं आए, तो आपको सुनने को मिलेगा I was busy in the work, मैं काम में बिजी था। तो यही वर्ड जो है आजकल हर एक पर्सन से आपको सुनने को मिलेगा। आप इसे एक्सक्यूज कहिए या तो फिर आंसर कहिए या तो फिर वो सच में बिजी था, क्योंकि आजकल सबकी लाइफ बहुत बिजी हो गई है। तो यही एक जो वर्ड है वो ट्रेंड में आ चुका है, आई एम बिजी। तो इसी वर्ड को, इसी फ्रेज को डिफरेंट वेज में हम कैसे इंप्रेसिव वे में बोल सकते हैं, आज की वीडियो में हम वही सीखेंगे। सो चलो शुरू करते हैं। So friends, first phrase is I have got a lot to do. I have got a lot to do. इसका मतलब होता है कि मुझे पहले से ही बहुत सारा काम है या मेरे पास पहले से ही बहुत सारा काम है जो मुझे करना है। बहुत सारा काम मुझे मिल गया है, चाहे वो ऑफिस में हो, चाहे वो घर पे हो, किसी भी तरह का काम हो सकता है। I have got a lot to do, मुझे करने के लिए बहुत सारा काम मिल गया है। For example, I have to go the office early, I have got a lot to do. मुझे ऑफिस जल्दी जाना है क्योंकि मेरे पास बहुत सारा काम है जो मुझे बहुत सारा काम करने के लिए मिला है। I have got a lot to do. Next है guys, I have a lot on my plate. So बहुत सारे स्टूडेंट्स प्लेट से ही अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये फ्रेज फूड से रिलेटेड है, खाने से रिलेटेड है, बट ऐसा नहीं है। इस फ्रेज को भी हम यूज़ करते हैं आई एम बिजी या तो फिर आई वॉज बिजी शो करने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए। इसका मतलब होता है कि आपका जो स्केड्यूल है वो पहले से फुल है, आपके पास बहुत सारा वर्क है, आप और वर्क नहीं ले सकते, आपके पास और कोई प्रोजेक्ट या मीटिंग या फिर कोई काम करने के लिए टाइम नहीं है। चलो एग्जाम्पल लिखते हैं। Example is, I can't take a new project as I have to complete my previous one. I have a lot on my plate. मेरे पास पहले से ही बहुत सारा काम है तो मैं न्यू प्रोजेक्ट नहीं ले सकता, मुझे पहले वाला प्रोजेक्ट ही कंप्लीट करना है। मीन्स कि उसका जो स्केड्यूल है वो पहले से फुल है, उसके पास पहले से प्रोजेक्ट्स हैं तो वो न्यू प्रोजेक्ट को नहीं ले सकता।
अगर तो आपको प्रेजेंट में डिफाइन करना है I am busy, तो आप कह सकते हो I have a lot on my plate. अगर आपको पास्ट में बोलना है तो आप हैव की जगह पे हैड यूज कर सकते हो। I had a lot on my plate मतलब था काम उसके पास, वो बिजी था। तो इस तरह से आप इस फ्रेज को यूज कर सकते हैं। Next one is I am up to my ears. I am up to my ears. So guys, आप ये फ्रेज भी यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत कॉमन और पॉपुलर है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब भी होता है कि मेरे पास बहुत सारा काम है, मैं बहुत ज़्यादा वर्क में बिजी हूँ। Let's see the example. This year has been busy at my law firm. We are up to our ears in cases. मतलब हमारे पास बहुत सारा काम है, बहुत सारे Cases हैं हमारे लॉ फर्म में, तो इस ईयर, इस साल हम बहुत बिजी हैं। तो इस तरह से भी आप यूज कर सकते हैं I am up to my ears. Next one is my agenda is full. My agenda is full. इसका मतलब होता है कि मेरे पास काम है, मेरा जो स्केड्यूल है वो बहुत ज़्यादा बिजी है, फुल है, बहुत ज़्यादा मीटिंग्स हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, तो टाइम नहीं है किसी भी चीज़ के लिए। एजेंडा मीन्स स्केड्यूल, यहाँ पे स्केड्यूल की बात हुई है। एग्जाम्पल है sorry my agenda is full this month. Sorry my agenda is full this month means जो मेरा टाइम टेबल है या फिर कैजुअल है वो, या फिर स्केड्यूल भी बोलते हैं हम, वो फुल है, मीन्स टाइम नहीं है मेरे पास किसी और काम के लिए, तो मैं कोई और काम भी नहीं ले सकता और किसी को टाइम भी नहीं दे सकता। तो इस फ्रेज को भी आप यूज कर सकते हैं my agenda is full. Next one is there is a lot going on means बहुत सारा काम चल रहा है, बहुत सारी एक्टिविटीज परफॉर्म हो रही हैं, फंक्शंस परफॉर्म हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप बहुत बिजी हो, आपके पास टाइम नहीं है। प्रेजेंट में there is a lot going on, past में there was a lot going on. Let's see the example. I can't commit to anything right now. There is a lot going on at my home. Suppose आपका फ्रेंड आपके पास आया, उसने आपसे कहीं मूवी पे जाने के लिए, मूवी देखने जाने के लिए, या तो फिर किसी काम पे जाने के लिए, या फिर आप कह सकते हो हैंग आउट के लिए आपसे पूछा, तो आपने कहा कि इस टाइम मैं कुछ नहीं कह सकता, कोई कमेंट नहीं कर सकता, क्योंकि बहुत सारे फंक्शंस या फिर काम अभी मेरे घर पे चल रहे हैं। तो उस केस में आप कहते हो I can't commit to anything right now, there is a lot going on at my home. तो बहुत कुछ मेरे घर पे चल रहा है, तो उन सभी एक्टिविटीज़ में मैं बिजी हूँ।
नेक्स्ट है guys, I am swamped. I am swamped. Swamp होता है भर जाना, फ्लड आ जाना, मीन्स पूरा कवर अप हो जाना। तो उसी तरह से हम यूज़ करते हैं swamped means I am busy, जहाँ पे बहुत सारा काम आपको मिल जाता है, आपको बहुत सारा काम करना है, तो उस सेंस में भी इस फ्रेज को यूज़ किया जाता है। Example is how can I take new projects, मैं कैसे न्यू प्रोजेक्ट्स ले सकता हूँ। I am already swamped with work, मेरे पास पहले से ही वर्क का फ्लड आया हुआ है, बहुत सारा काम है, तो मैं और प्रोजेक्ट्स को कैसे ले सकता हूँ। तो उस केस में आप इस फ्रेज को यूज़ कर सकते हैं। Next is worried with work. Worried with work. So guys, worried का मतलब भी होता है कवर अप होना, कवर्ड होना प्रॉपरली। तो यहाँ पे भी इन्होंने वही मीनिंग लिया हुआ है, इसी वे में ये फ्रेज यूज होती है कि आपके पास बहुत सारा वर्क है। तो बिल्कुल सिमिलर है, बस फ्रेजेस डिफरेंट है, इंप्रेसिव वेज है जो आप यूज कर सकते हो आंसर देने के लिए। तो वरीड विद वर्क मीन्स बहुत सारा काम है, आप उसमें बिजी हो। Let's see the example. I can't go out this weekend, I am worried with work. मैं इस वीकेंड बाहर नहीं जा सकता क्योंकि मेरे पास बहुत सारा काम है, मुझे बहुत सारा काम करना है, मैं उस काम में बिजी हूँ। वरीड विद वर्क, तो आप ये फ्रेज भी यूज कर सकते हैं। Next one is tied up. Tied up इसका मतलब भी होता है काम है आपके पास, आप बिजी हो। I was tied up in work all day, मतलब आज का जो आपका स्केड्यूल है पूरे दिन का वो बिजी रहेगा, आप काम में बिजी हो, तो उस केस में आप यूज़ कर सकते हो जहाँ पे आपको पूरे डे का काम बताना हो कि आज के दिन आपके पास बहुत सारा काम है और आप कोई भी काम नहीं ले सकते, किसी से मिल नहीं सकते, आपको बहुत सारा काम करना है। I was tied up in work all day, पूरा दिन आपका जो है वो बिजी रहेगा, तो उस केस में आप इस फ्रेज को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है friends, I got a lot on the go, या तो फिर आप ऐसे भी प्रोनाउंस कर सकते हैं I have got a lot on the go, दोनों वे से आप इसे प्रोनाउंस कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि आपके पास काम है, बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं, फंक्शंस हैं जो आपको फिनिश करने हैं, अभी तक वो पेंडिंग है, तो आप उन्हें फिनिश करने में बिजी हो, तो वो आपको फिनिश करनी है ऑन द टाइम, तो उस केस में आप ये फ्रेज यूज कर सकते हैं। Let's see the example. I'll visit to you in my vacation. I have so much on the go right now. Suppose करो आपके किसी फ्रेंड ने आपको इनविटेशन दिया, इनवाइट किया घर पे आने के लिए, तो आप अपने काम में बिजी हो, आपके पास टाइम नहीं है, तो डायरेक्टली आप ये कहने की बजाय कि मैं काम में बिजी हूँ, तो आप ऐसे बोल सकते हैं I visit you in my vacation, मैं आपको वेकेशन में मिलूंगा, वेकेशन में विजिट करूंगा आपके पास। I have so much on the go right now, अभी के लिए मेरे पास बहुत सारा काम है जो मुझे फिनिश करना है। तो इस तरह से आप उन्हें बोल सकते हैं, आंसर दे सकते हैं कि मैं बिजी हूँ। डायरेक्टली बिजी ना कहने की बजाय आप इम्प्रेसिव वे में आंसर दे सकते हैं।
सो friends ये थे कुछ इंप्रेसिव वेज जो हम I am busy या तो फिर आई वॉज़ busy phrase को अवॉइड करने के लिए या तो रिपीटेशन को अवॉइड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सो, इन फ्रेजेस को लर्न करो और अपनी डेली कन्वर्सेशन में यूज़ करना स्टार्ट करोगे तो धीरे धीरे आप जो है वो फ्लुएंट होते जाओगे। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी, आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको पसंद है या please like and subscribe my channel for more content. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंप्रेसिव और इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ। Till the time all the best, keep watching, keep learning, good luck.